Jharkhand News में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कोरोना एक्टिव केस की संख्या 932, नए मरीज की संख्या 344। झारखंड राज्य में कोरोना संक्रमण का फैलाव तेजी से होने लगा है। बता दें एक्टिव केस की संख्या 900 के पार पहुंच गई है। बुधवार को राज्य में 344 नए संक्रमित मिले हैं, जिसमें रांची में 118, कोडरमा छप्पन, पूर्वी सिंहभूम तैंतालीस, धनबाद इकतीस, पश्चिमी सिंहभूम बाईस, हजारीबाग इक्कीस, बोकारो सत्रह, देवघर सात, गिरिडीह सात, चतरा में छः, खूंटी चार, रामगढ़ तीन, गुमला दो, दुमका एक, लातेहार एक और पलामू से एक संक्रमित शामिल हैं। बता दें तीन जिलों में पॉजिटिविटी रेट सबसे अधिक है, जिसमें रांची में 3.63 प्रतिशत, कोडरमा में 3.33 प्रतिशत और रामगढ़ में 3.15 प्रतिशत पॉजिटिविटी है। कोडरमा में कोरोना के एक्टिव केस की संख्या दो सौ सत्तावन है। वहीं स्वास्थ्य विभाग के अनुसार अक्टूबर और नवंबर में भुवनेश्वर भेजे गए जीनोम सीक्वेंसिंग की जांच में ओमिक्रॉन की पुष्टि नहीं हुई है। झारखंड में और गिरेगा पारा, आज से छाएगा घना कोहरा। रांची और आसपास के इलाकों में गुरुवार से घना कोहरा छाए रहने की उम्मीद है। वहीं न्यूनतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस की कमी आ सकती है। बता दें उत्तर भारत में लगातार बर्फबारी का असर झारखंड पर पड़ेगा। इकतीस दिसंबर से मौसम तो साफ हो जाएगा, लेकिन लोगों को सुबह में ही घनी कोहरा और बर्फीली हवा चलने के कारण शीतलहर के प्रकोप से परेशानी हो सकती है। रांची में बुधवार को भी आकाश में बादल छाए रहे, जबकि न्यूनतम तापमान 13.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं कांके का न्यूनतम तापमान 8.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें पश्चिमी विक्षोभ के कारण पिछले 24 घंटे में राज्य के लगभग सभी जिलों में बारिश हुई। सबसे अधिक बारिश बोकारो में हुई है। कक्षा नौवीं और दसवीं के छात्रों के खाते में जाएगा किताब का पैसा। झारखंड राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले तीन लाख छात्रों को इस वर्ष किताब के बदले राशि दी जाएगी। बता दें स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। सभी जिलों से इस संबंध में जानकारी मांगी गई है। राज्य में अब तक कक्षा एक से आठ तक के सभी विद्यार्थी एवं कक्षा नौ व दस के छात्राओं को किताब दी जाती है। बता दें कक्षा एक से आठ तक की किताब का साठ प्रतिशत राशि केंद्र सरकार व चालीस फीसदी राशि राज्य सरकार द्वारा दी जाती है। कक्षा नौ व दस के विद्यार्थियों की किताब की पूरी राशि राज्य सरकार द्वारा दी जाएगी। वहीं झारखंड शिक्षा परियोजना के निदेशक किरण कुमारी पासी ने इस संबंध में सभी डीईओ को पत्र भेजा है। नए साल में प्राथमिक शिक्षकों के सार्वजनिक अवकाश की घोषणा। झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने नए साल के लिए प्राथमिक शिक्षकों के सार्वजनिक अवकाश की घोषणा कर दी। इसके मुताबिक सुभाष चंद्र बोस सहित महात्मा गांधी जैसे महापुरुषों के जन्म दिवस व कुछ त्योहारों का दिन रविवार को सार्वजनिक अवकाश के दिन पड़ रहा है।
बता दें, डीएससी कार्यालय से शिक्षकों को जारी सूचना के तहत रांची जिले के सभी राजकीयकृत प्राथमिक व मध्य विद्यालय, गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक तथा उत्क्रमिक नौ प्राथमिक विद्यालयों के लिए साठ दिनों की अवकाश तालिका मंजूर की गई है। पत्र में महीने के अंतिम शनिवार को अभिभावक शिक्षक बैठकर आयोजित करने और हर शनिवार को एक घंटे का खेल कूद दिवस आयोजित करने का भी आदेश जारी किया गया है। रांची में दिन दहाड़े डिलीवरी बॉय की चाकू मारकर हत्या। झारखंड की राजधानी रांची में अपराधियों के हौसले बुलंद है। बता दें, रांची के चुटिया थाना क्षेत्र स्थित ओवरब्रिज के पास आज गुरुवार को अपराधियों ने डिलीवरी बॉय को चाकू मार दिया। इससे डिलीवरी बॉय घायल हो गया। अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। जानकारी के अनुसार मृतक का नाम मनोहर किशन बताया जा रहा है। वह लोहरदगा का रहने वाला था। रांची में अपराधी सरेआम कानूनी व्यवस्था को चुनौती दे रहे हैं। अपराधियों के हौसले इस कदर बुलंद है कि उन्होंने दिन दहाड़े एक डिलीवरी बॉय को चाकू मार दिया है। हथियार आपूर्ति मामले में रेड, रांची समेत बारह स्थानों पर एनआईए का छापा। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और एंटी टेररिज्म स्क्वाड रांची की टीम ने झारखंड में भाकपा माओवादी के कैडर को हथियार और कारतूसों की आपूर्ति के मामले में झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में बारह जगहों पर बुधवार को तलाशी ली। एनआईए के एक अधिकारी ने बताया कि झारखंड के रांची, धनबाद व सरायकेला खरसावां, बिहार के पटना, छपरा और गया, उत्तर प्रदेश के चंदौली तथा पश्चिम बंगाल के बर्धमान में छापेमारी की गई। अधिकारियों ने कहा कि मामला सीएपीएफ के आयुध गृहों से हथियारों और गोला बारूद की चोरी और उन्हें झारखंड में नक्सलियों के आला नेताओं तथा अन्य आतंकवादी गिरोहों को आपूर्ति से जुड़ा है। उन्होंने बताया कि रांची में नवंबर में मामला दर्ज किया गया था और एनआईए ने 9 दिसंबर को जांच संभाली थी। न्यू ईयर पर पैदल और साइकिल प्रतियोगिता कराए रजिस्ट्रेशन। केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने intercity freedom to work and cycle company की शुरुआत की है। इसमें राजधानी के लोग भी हिस्सा ले सकते हैं। बता दें, एक जनवरी से 26 जनवरी के बीच होने वाली इस प्रतियोगिता में राजधानी के लोग हिस्सा ले सकते हैं। स्मार्ट शहरों के नागरिकों के लिए शुरू की गई इस प्रतियोगिता के लिए रांची स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन मंत्रालय द्वारा जारी लिंक पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसमें पैदल चलने की भी प्रतियोगिता है। बता दें, जो लोग प्रतिदिन टहलते हैं या साइकिलिंग करते हैं वह लोग रजिस्ट्रेशन कराएं। इस प्रतियोगिता के तहत पैदल करते समय या साइकिलिंग के वक्त मोबाइल का इंटरनेट, ब्लूटूथ और जीपीएस ऑन रखना है। इससे उनके टहलने और साइकिलिंग के वक्त समय की गई दूरी को रिकॉर्ड किया जाएगा। इस प्रतियोगिता के लिए रजिस्ट्रेशन कराने वाले सभी नागरिकों द्वारा तय की गई दूरी का हिसाब किताब दिल्ली में बैठी मंत्रालय की टीम ऐप और सॉफ्टवेयर के जरिए रखेगी।
झारखंड में ओमिक्रोन को लेकर पाबंदियों की घोषणा शाम तक। झारखंड में कोरोना के बढ़ते संक्रमण ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। इसे केंद्र में रहकर सरकार की ओर से संक्रमितों को हर हाल में अस्पतालों में भर्ती कराने के निर्देश दिए गए हैं। संभव है कि सरकार वायरस के फैलाव को रोकने के निमित्त कुछ और पाबंदियां बढ़ाए। इस मसले पर आज गुरुवार को मुख्यमंत्री hemant soren की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की उच्च स्तरीय बैठक होने जा रही है। बता दें, इस बैठक में सरकार कड़े फैसले ले सकती है, जिसका असर नौ वर्ष के स्वागत समारोह पर पड़ सकता है। होटलों, क्लबों ने पहले से ही इकतीस दिसंबर की रात नौ वर्ष के भव्य स्वागत की तैयारियां कर रखी है, जिस पर ग्रहण लग सकता है। सरकार इस मौके पर संशोधित गाइडलाइन भी जारी कर सकती है। बताते चले कि राज्य में अब तक कोरोना के 900 से भी अधिक सक्रिय मामले आ चुके हैं। सिंगल गर्ल चाइल्ड स्कॉलरशिप 2021 के लिए सीबीएसई ने मांगा आवेदन। सीबीएसई ने नया सर्कुलर जारी करते हुए सभी स्कूलों से सिंगल गर्ल चाइल्ड स्कॉलरशिप 2021 योजना के लिए आवेदन मांगा है। बोर्ड ने यह घोषणा वेबसाइट पर सर्कुलर जारी कर की है। बता दें कि बोर्ड के दिशा निर्देश के अनुसार सीबीएसई से संबद्ध स्कूल 31 दिसंबर से 25 जनवरी 2022 तक एसजीसी छात्रवृत्ति आवेदनों को मंजूरी दे सकते हैं। सीबीएसई द्वारा जारी सर्कुलर के अनुसार इस वर्ष स्कूलों से कहा गया है कि वे इस योजना के लिए जारी निर्देश के अनुसार अपने छात्रों को आवेदन करने के लिए प्रेरित भी करें। रांची रिम्स में तेरह डॉक्टर और नर्स पाए गए कोरोना संक्रमित। दूसरी लहर के बाद रिम्स में फिर एक बार कोरोना ब्लास्ट हुआ है। बता दें, रिम्स के सात डॉक्टर संक्रमित पाए गए हैं, जबकि दो स्टाफ नर्स और चार अन्य कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। अब सभी संक्रमितों का सैंपल भुवनेश्वर ओमिक्रोन वेरिएंट की जांच के लिए भेजा जाएगा। बता दें, रिम्स में बुधवार को रिम्स से छिहत्तर डॉक्टर सहित कर्मचारियों ने सैंपल दिया था, जिसकी जांच रिपोर्ट आने के बाद सभी को भर्ती होने का निर्देश दिया गया। इसमें गायनी विभाग, यूरोलॉजी विभाग, मेडिसिन, न्यूरो, ऑर्थो सहित अन्य विभाग के डॉक्टर शामिल हैं। एक जनवरी को दो करोड़ से अधिक किसानों के खाते में नहीं आएगी दो हज़ार की किस्त। पीएम किसान सम्मान निधि की दसवीं किस्त का इंतजार कर रहे करोड़ों किसानों के लिए एक अच्छी और एक बुरी खबर है। बता दें, अच्छी खबर यह है कि दसवीं किस्त बिना ई केवाईसी के ही किसानों के खाते में भेजी जाएगी। वहीं बुरी खबर यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक जनवरी को पीएम किसान से जुड़े करोड़ों किसानों को नए साल का तोहफा देने जा रहे हैं, लेकिन इसमें से करीब दो करोड़ से अधिक किसानों को यह तोहफा एक जनवरी को नहीं मिलने वाला है। झारखंड में नक्सलवाद पर बड़ा प्रहार, 410 गिरफ्तार, उन्नीस सरेंडर और 6 की मुठभेड़ में मौत। झारखंड में साल 2021 में नक्सलियों के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। जनवरी 2021 से अब तक राज्य पुलिस के नक्सल अभियान में 410 नक्सली गिरफ्तार हुए। वहीं उन्नीस का सरेंडर पुलिस ने विभिन्न जिलों से कराया, जबकि पुलिस मुठभेड़ में छह नक्सली मारे गए हैं। राज्य पुलिस के आंकड़ों के मुताबिक पुलिस ने पोलित ब्यूरो सदस्य व एक करोड़ के इनामी प्रशांत बोस, सेंट्रल कमेटी सदस्य शीला मरांडी, सैक सदस्य व 25 लाख के इनामी Pragun Sharma regional committee member 15 lakh के इनामी रमेश गांजू उर्फ आजाद समेत 28 बड़े उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। नए साल में नौकरी की सौगात, 4000 से अधिक पदों पर भर्ती। नए साल में युवाओं को सरकारी नौकरी का तोहफा मिलेगा। बता दें, झारखंड में वर्ष 2022 में युवाओं को नौकरी की सौगात मिलेगी। कार्मिक व प्रशासनिक सुधार विभाग की ओर से अब तक 4000 से ज़्यादा पदों के लिए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को अधियाचना भेज दी गई है। अब तक 1300 से अधिक पदों के लिए विज्ञापन भी जारी कर दिया गया है और युवाओं से नौकरी के लिए आवेदन मांगे गए हैं। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने फिलहाल सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल तीनों के लिए कुल दो सौ पचासी कनीय अभियंता की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया है। साइंटिफिक असिस्टेंट के चौंसठ पदों पर भी आवेदन मांगे गए हैं। उधर नगर विकास से संबंधित सोलह सौ अठासी पद, उत्पाद विभाग में अवर निरीक्षक के अड़तालीस पद, उद्योग विभाग में पाँच सौ सात, कल्याण विभाग में एक सौ चार पद व परिवहन विभाग में एक सौ नौ पदों पर भी नियुक्ति की जानी है। एक जनवरी से जीएसटी में हो रही भारी बढ़ोतरी। केंद्र सरकार द्वारा कपड़े पर जनवरी 2022 से जीएसटी की दर पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत किए जाने के निर्णय के विरोध में झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ की ओर से शुक्रवार को राजधानी रांची सहित पूरे राज्य में दोपहर बारह बजे तक सांकेतिक बंद का आह्वान किया गया है। बता दें, इसके तहत पूरे राज्य में रेडीमेड एवं होजियरी वस्त्र के जुड़े सभी प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। जीएसटी दर में बढ़ोतरी के विरोध एवं बंद की घोषणा करने को लेकर गुरुवार को झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ द्वारा प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। रांची के अपर बाजार स्थित संगठन के कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में जेटीवीवीएस के अध्यक्ष प्रकाश और सचिव कमल जैन, उपाध्यक्ष उमाशंकर शामिल थे। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर बढ़ाई गई निगरानी। जिस रफ्तार से झारखंड में इस समय कोरोना के नए मरीज पाए जा रहे हैं, उसने राज्य सरकार, प्रशासन और लोगों की नींद उड़ा दी है। धड़ाधड़ अब नए नए मरीज सामने आ रहे हैं। बता दें, रांची एयरपोर्ट पर ही नहीं, रेलवे स्टेशनों पर आने और जाने वाले यात्रियों की भी कोरोना जांच शुरू कर दी गई है। हर यात्री पर नजर रखी जा रही है। रांची एयरपोर्ट पर बाहर से आने वाले यात्रियों के लिए 20 सदस्यीय जांच टीम की तैनाती की गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाएं, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.